Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy पे। सो गाइस, जैसे कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह आठ बजे अपना मंडे टू सैटरडे एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है फोर्टी टू फिफ्टी मिनट का, जिसके अंदर हम लोग इंडिया के लीडिंग current अफेयर है जो कि कवर करते हैं, जिसके अंदर हम लोग the Hindu, Indian Express, Financial Express, Jansatta, TOI, ये सारे न्यूज़पेपर है जो कि कवर करते हैं। सुबह पाँच बजे सारे न्यूज़पेपर आते हैं, उनको तीन घंटे पढ़ने के बाद, कंटेंट बनाने के बाद आपके लिए दोस्तों ये सेशन है जो कि लाया जाता है। उम्मीद करता हूं कि आप इसे रेगुलर देखते होंगे और अपने डेली नॉलेज है जो कि इंप्रोवाइज करते होंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है दोस्तों, आज हम लोग दो दिन का करंट अफेयर कवर करेंगे क्योंकि आज मंडे है और संडे और मंडे दो दिन का न्यूज़पेपर यानी कि थर्टींथ और फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी है का करंट अफेयर है जो कि हम लोग कवर करेंगे। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि सारे बच्चे क्लास कर रहे होंगे। सुबह सुबह वैलेंटाइन मनाने तो जो है वो नहीं निकले होंगे, एटलीस्ट क्लास देख के जाना जिसको जाना है। और मुझे मालूम है मैक्सिमम जो है नाइन्टी परसेंट लोग आप सिंगल हो, तो लोड लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। बढ़िया प्रिपरेशन करो, पढ़ाई करो, अपना करियर वरियर सेट करो। उसके बाद में सिंगल, डबल, ट्रिपल, चौपल जैसे भी है ना कंडीशंस होंगे वैसे सब हो जाओगे। चलिए आगे बात करते हैं। सबसे पहले दोस्तों ये सारे एग्जाम है जिसकी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं। अगर आप कर रहे हैं इन सब में से किसी भी एग्जाम की तो आपको ये सेशन जो है वो रेगुलर देखना चाहिए। सबसे पहले प्रीवियस डे के क्वेश्चन कवर करेंगे, उसके बाद में आज का कोट ऑफ द डे, सारे न्यूज़पेपर, इतिहास में क्या हुआ, एक फन फैक्ट, डेली के पांच वोकैबुलरी द हिंदू में से और साथ में क्विज। चलिए तो सबसे पहले कल के क्वेश्चन की बात करें तो मैंने कल आपसे केमांग सेक्टर के बारे में बात की थी जहां पे एवलांच आया था और हमारे कुछ जवान शहीद हो गए थे। तो ये कहां पर है? तो ये दोस्तों अरुणाचल प्रदेश के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, जस्ट गिव मी अ सेकंड, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन था जो कि था कौन से सेंट्रल बैंक ने five year plan for financial standardisation के लिए लॉन्च किया है? तो ये किसके द्वारा? चाइना के द्वारा किया गया था, है ना। सी आपका सही आंसर है। कौन से ग्लोबल ब्लॉक ने multi billion dollar chip production plan जो है वो लॉन्च किया? तो ये यूरोपियन यूनियन के द्वारा किया गया था। साथ में बिट फिनेक्स हैक, जो बिटकॉइन है, जो क्रिप्टो करेंसी है, वो भी दोस्तों क्या हो गई, हैक हो गई, उसको भी चुरा लिया, कहां पर? यूएसए के अंदर। ठीक है, बी आपका सही आंसर होगा। इसके अलावा अगर आप दोस्तों ssc exam के प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए गुरुकुल बैच अभी स्टार्ट किया हुआ है, सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। अभी लाइव क्लासेस भी चल रही है, science, math, reasoning, static GK, बाकी सारे एजुकेटर्स भी आपको ssc कैटेगरी के अंदर पढ़ा रहे हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं। चार सौ घंटे से भी ज्यादा की क्लासेस आपको अवेलेबल है। आपको weekly test, live classes, test series सब कुछ आपको अवेलेबल हो जाएगा। और इसके अलावा अगर आप और भी कोई चालीस प्लस एग्जाम में से तैयारी कर रहे हैं तो आप अनअकैडमी पे कर सकते हैं। आपको रेफरल कोड बी एच यू टेन या भुवनेश टेन लगाना पड़ेगा टेन परसेंट ऑफ के लिए। आप अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। UPSC, PCS, Defence, Banking, SSC किसी भी एग्जाम में आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे गोल सेलेक्ट करना है आपका जो भी एग्जाम है, है ना, फोर्टी प्लस में से। उसके बाद में प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन में बारह या चौबीस मंथ, और यहाँ पे बी एच यू टेन है जो कि आपको लगाना है।
ठीक है, साथ में अगर आप जॉब कर रहे हैं तो एक बच्चे के एजुकेशन भी जो है स्पॉन्सर कर सकते हैं smile for all society dot O R G की वेबसाइट पे जाके, स्पॉन्सर है चाइल्ड एजुकेशन पे जाके। ठीक है, आज का कोट ऑफ द डे है दोस्तों, creativity is allowing yourself to make a mistake, art is knowing which ones to keep. तो एक बहुत अच्छी बात यहाँ पे स्कॉट एडम्स के द्वारा कही गई है कि क्रिएटिविटी क्या होती है, जब आप अपने आप को एक, एक पाथ आगे लेके जाते हो, कोशिश करते हो कोई भी काम करने की, गलतियां तो होती है ना, उसके अंदर कोई बड़ा इशू नहीं है, लेकिन आप ट्राई कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, आप उसको कोशिश कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, that is known as the creativity. साथ में आर्ट क्या होती है कि आप किस चीज़ को पकड़े रखते हो, किस चीज़ को छोड़ना है, कौन सी चीज़ें जो कि आपको बहुत पसंद है जिसको आप लाइफ टाइम तक कर सकते हो, आगे करियर बना सकते हो, अपनी लाइफ को एक हैप्पीली जी सकते हो, that is known as the art of living. Okay, तो उम्मीद करता हूं कि ये बात आप ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बात करते हैं। सबसे पहले दोस्तों संडे के न्यूज़पेपर की बात करेंगे। संडे की बात करें तो सबसे पहले दोस्तों पूरे देश में लोगों ने जो है वो टीवी पे चला के आईपीएल ऑक्शन भी देखा पूरा का पूरा। आईपीएल तो देखते ही है, लेकिन आईपीएल ऑक्शन भी देख डाला, जैसे ऑडियंस ही <laughs> खरीद रही हो, बेच रही हो, तो बहुत ज़्यादा पूरे देश के अंदर माहौल है जो कि आईपीएल ऑक्शन का बना। इसके अलावा दोस्तों इंडिया के जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने डिसमिस कर दिया यूएस ऑफिशियल का रिमार्क जो कि हिजाब के ऊपर बोला गया था। एक्चुअली के अंदर यूएस के अंदर आ, एक यूएस एम्बेसडर है, है ना, इंटरनेशनल रिलीजन फ्रीडम के राशिद हुसैन, उन्होंने अपना ओपिनियन दिया था कि इंडिया को जो है वो फ्रीडम देनी चाहिए आ, कुछ भी पहनने को लेकर। तो इंडिया ने बोला भैया अपनी बातें अपने पास रखो, ठीक है। चलो इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे चाइना ने वायलेशन किया रिटर्न प्लेज का। तो जयशंकर जी ने अभी क्वाड के फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हो रही थी, वहां पे साफ तौर पे बोला है कि चाइना ने और इंडिया ने दोनों ने रिटर्न के अंदर प्लेज लिया था कि हम लोग आर्मी को जो है बॉर्डर के ऊपर खड़ा नहीं करेंगे बहुत सारी लार्ज फोर्सेस के अंदर, लेकिन चाइना ने तो क्या किया, इसका वायलेशन किया। ओके, तो ये यहाँ पे बोला गया है। इसके अलावा टीएमसी ऑफिस के बारे में बताया गया है, यहाँ पे उत्तराखंड और यहाँ पे इलेक्शंस को लेकर है। एक और बड़ी न्यूज थी दोस्तों राहुल बजाज को लेकर। राहुल बजाज जी की 83 की उम्र के अंदर मृत्यु हो गई। आपने सुना होगा बचपन में हमारा बजाज है ना, बहुत फेमस स्लोगन था, जिससे आपके जो स्कूटर थे ना वो बहुत फेमस हुए, बहुत चले। एक जमाना था मेरे ख्याल से नाइन्टीज से लेकर 2000 के बीच में जो एक टाइम पीरियड था 2005 तक का, उस टाइम पे वो चेतक स्कूटर जो है वो बहुत जबरदस्त चला करते थे ना। चेतक जो घोड़ा था उसके नाम पे रखा गया था और बहुत जबरदस्त एवरेज दिया करता था और मिडिल क्लास का सबसे बड़ी प्रेस्टीज हुआ करती थी, है ना, मिडिल क्लास सेगमेंट की। ओके, तो उसके जो फाउंडर थे उनकी दोस्तों मृत्यु हो गई, उनके बारे में बात करेंगे। तो हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट था वो यही न्यूज़ है जो कि डिस्कशन करने लायक है, बाकी कुछ भी नहीं है। यहाँ पे धामी जो है पुष्पक पुष्कर सिंह धामी, उन्होंने भी दोस्तों उत्तराखंड के जो सीएम है अभी उन्होंने सिविल कोड, उत्तराखंड के सिविल कोड के लिए बोला है।
सबसे पहले आप देख सकते हैं राहुल बजाज वाली न्यूज 83 के इंडिया के one of the leading industrialist थे, चेयरमैन थे दोस्तों बजाज ऑटो लिमिटेड के, पुणे के अंदर उनकी मृत्यु हो गई। कलकत्ता में इनका जन्म हुआ 1938 में और 83 की उम्र के अंदर पुणे में डेथ हुई। सेंट स्टीफन कॉलेज से pass out, Harshaw law college, Harvard business school और सीईओ रहे बजाज ग्रुप के, है ना, आईएनसी के अंदर भी रहे, इंडियन नेशनल कांग्रेस, और ये राज्यसभा से मेंबर बने थे जब मेरे ख्याल से प्रमोद महाजन जी की मृत्यु हो गई थी, उसके बाद में आ, ये जो है वो एमपी बने थे राज्यसभा से, ठीक है। चलिए ओके, और इनके जो दादा थे दोस्तों जमनालाल बजाज जी का नाम आपने सुना ही होगा। जमनालाल बजाज जी एक तरीके से महात्मा गांधी के बेटे जैसे ही माना करते थे, माना जाया करते थे, पांचवें बेटे माना मानते थे उनको, क्योंकि आ, उनकी आइडियोलॉजी को बहुत फेमस, बहुत आगे लेके गए, उसको फॉलो किया और काफ़ी लोगों की हेल्प करी। तो फ्रीडम फाइटर थे दोस्तों और ग्रुप के फाउंडर भी थे, बजाज के ग्रुप के जमनालाल बजाज जी थे जिन्होंने इसको फाउंड किया था। इन्होंने दोस्तों राहुल बजाज ने जो है इस कंपनी को आगे लेके गए। जब ये कंपनी कोई 750 करोड़ की थी, उससे 12,000 करोड़ तक का जो पूरी की पूरी जर्नी है, मतलब साढ़े सात साढ़े सात करोड़ की थी है जब कंपनी इन्होंने ली थी, और 50 साल के अंदर साढ़े सात करोड़ से लेकर 12,000 करोड़ तक ले जाने को लेकर इनका बहुत बड़ा रोल रहा, ठीक है। जिसके अंदर चेतक स्कूटर जो है आप सभी को मालूम ही है, वो अपने आप में बहुत ही फेमस, ठीक है, फेमस इनोवेशन था उस जमाने के टाइम पे बहुत ही। और इसके अलावा और भी बहुत सारे कंपनियों के साथ में इनका एसोसिएशन है जो कि रहा। जैसे कि अगर मैं बात करूं दोस्तों तो ये बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन के लीडर है जो कि रहे हैं, है ना। जैसे कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अंदर प्रेसिडेंट रहे तो पहले सीआईआई के, चेयरमैन रहे इंटरनेशनल बिजनेस काउंसिल के, बोर्ड ऑफ गवर्नर रहे आईआईटी बॉम्बे के, है ना, चेयरमैन रहे इंडियन एयरलाइंस के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के आईआईटीज के अंदर भी। तो और भी बहुत सारी पोजीशन है जो कि इन्होंने अपने पास रखी, इनके पास हुआ करती थी। पद्म भूषण से भी इनको सम्मानित है जो कि किया गया था, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। ये ऐड आपने देखा होगा बचपन के अंदर, हमारा बजाज बहुत ही फेमस ऐड था उस जमाने में, है ना। चलो आगे बात करते हैं, पेज नंबर छह की तरफ चलते हैं। यहाँ पे जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एक तो विशाखापट्टनम पुलिस ने दोस्तों 2 लाख केजी गांजा जो है वो जलाया। सोचो कितना ज्यादा प्रोटेक्शन है जो कि किया जा रहा था इसको और कितने लोगों को नुकसान पहुंचा था, है ना। हमारे लिए जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है वो हम लोग बात करेंगे। हाँ, ये वाला एडवर्टीजमेंट के बारे में बात करेंगे। ऐड आया हुआ है, हालांकि ऐड जो है कई कुछ एक ऐसे ऐड होते हैं जो कि हमारे पेपर के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, तो वो भी हमें, ठीक है, वो भी हमें पता होने चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे बात करेंगे एपीईडीए ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। इसका 36वां फाउंडेशन डे है, 13 फरवरी को ही इसकी शुरुआत है जो कि ऑर्गेनाइजेशन की हुई थी। कब हुई थी? 1986 के अंदर।
ये ऑर्गेनाइजेशन दोस्तों करती क्या है, ये ऑर्गेनाइजेशन जितने भी फार्मर के प्रोड्यूस है, एफपीओ फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन है, जो एक्सपोर्टर्स है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज है, स्टार्टअप्स है, है ना, जो एक्सपोर्ट करते हैं, इन सबको दोस्तों क्या करती है, एक्सपोर्ट करने में मदद करती है सामान को, ठीक है। ये कोलैबोरेशन है farmer, exporter, processor, state government का, ओके, ताकि क्या कर सके, एक्सपोर्ट में बढ़ावा दिया जा सके, ठीक है गाइस। आप देख सकते हैं कि इंडिया के एक्सपोर्ट जो है ना एपीए डीए प्रोडक्ट का वो ओवर द ईयर कितना ज्यादा बढ़ता गया है, है ना। 2000 में दो, 2000 में 2000 करोड़ का, 2000 मिलियन यूएसडी का था, फिर 9000 मिलियन यूएसडी का हुआ 2010 तक, 20 के अंदर ये 20000 मिलियन यूएसडी का हुआ। तो पिछले 40 सालों से डबल है जो कि होता जा रहा है, जिसके अंदर 50% हम लोग सीरियल जो है ना वो हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं, फिर 18% एनिमल के प्रोडक्ट है, फिर प्रोसेस्ड फूड है 17 के आसपास, वेजिटेबल है, फ्रूट्स है, है ना, सीड्स है, ये सारी चीजें हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं। तो समझ गए मेरी बात। ये तो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री के द्वारा इस ऑर्गेनाइजेशन की शुरुआत 1986 के अंदर है जो कि करी गई थी। साथ में हमारा टारगेट क्या है कि हम लोग चाहते हैं कि 400 बिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट है जो कि 2021-22 के अंदर हम लोग अचीव करें, है ना। तो ये भी हमारा एक टारगेट है जो कि इस बार बना हुआ है। ये देख सकते हो आप, दिल्ली के अंदर हेडक्वार्टर है और अनगा मुथु है जो कि अभी इसके चेयरपर्सन है, ठीक है गाइस। 86 में इसकी शुरुआत हुई, 36 साल हो चुके हैं। Process food export promotion council पहले हुआ करती थी, उसकी जगह ये ऑर्गेनाइजेशन है जो कि आई। फुल फॉर्म क्या है, agriculture and processed food product export development authority, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। Good morning, good morning everyone. चलो आगे बात करते हैं पेज नंबर 7। यहाँ पे बात करेंगे इंडिया अफगानिस्तान को लेकर। हमने दोस्तों काफी सारे गेहूं है जो कि एक्सपोर्ट कर रहे हैं अफगानिस्तान की मदद के लिए, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस है ना, मानवता के वजह से जो है हमने उनको दिए, क्योंकि अफगानिस्तान आज के टाइम पे दोस्तों, अफगानिस्तान और यमन ये दो कंट्रियों की दुनिया में सबसे ज्यादा हालत खराब है। यहाँ पे 70 से 80% जो पॉपुलेशन है इनकी वो भुखमरी की कगार के ऊपर है, बहुत ज्यादा बुरे हालात है, है ना। तो इसीलिए सारे देश मदद करने को आगे आ रहे हैं, जिसमें हमने भी काफी हेल्प करी है, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे तेजस के बारे में बात करेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट है। और ठीक है, बाकी तो कुछ खास नहीं है। चलिए, तो सबसे पहले तो दोस्तों इंडिया ने साइन किया है एग्रीमेंट किसके साथ में, यूएन के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के साथ में। यूनाइटेड नेशंस की एक ऑर्गेनाइजेशन है W F O, W F P, world food programme, मालूम है ना, वर्ल्ड फूड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। वैसे तो खैर एक और है एफ ए ओ, एक और है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, उसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं हम लोग, हम लोग बात कर रहे हैं वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो कि यूएन के द्वारा चलाया जाता है, इसको डब्ल्यू एफ पी क्या कहा जाता है। तो इनके साथ में हमने एग्रीमेंट किया है कि हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे 50,000 टन किसके, वीट का दोस्तों, और अफगानिस्तान को भेजेंगे एज ए ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस, ठीक है। पहले तो पाकिस्तान ने भी मना कर दिया था कि नहीं हमारे यहाँ से रोड से हम जाने नहीं देंगे, अफगानिस्तान को अपने ट्रक लेके आने दो, इंडिया को अपने ट्रक लेके आने दो, बीच में हम हमारे ट्रक लगाएंगे, तो काफ़ी नाटक किए थे उसने। लेकिन उसके बाद में थोड़ा सा जब अफगानिस्तान की तरफ से प्रेशर आया कि भाई तू क्यों बीच में नेतागिरी कर रहा है, जब हमारे पास आ रहा है सामान तो आने देना, तब जाके पाकिस्तान को थोड़ा सा समझ आई, क्योंकि अफगानिस्तान का तालिबान का काफ़ी अच्छा जो है वो स्टेक होल्ड है अफगान पा, पाकिस्तान के अंदर। तो उसके बाद में उन्होंने अलाउ किया, फिर इंडियन जो ट्रक्स हैं अभी वो पाकिस्तान के रूट से, क्योंकि हमारे लिए डिस्टेंस बहुत शॉर्ट है, डायरेक्ट रूट है ना, तो इसीलिए दोस्तों ये एग्रीमेंट जो है वो इंडियन एम्बेसडर जो रोम के अंदर अंदर है उनके द्वारा, और नीना मल्होत्रा है हमारे एम्बेसडर, उन्होंने ये एमओयू है जो कि साइन किया है, ठीक है। अफगानिस्तान ने यहाँ पे इसको लेकर thank you भी बोला है। डब्ल्यू एफ पी का भी जो हेडक्वार्टर है वो भी रोम के अंदर ही है, ठीक है गाइस, है ना। जो तालिबान है अफगानिस्तान है, उन्होंने भी इंडिया को जो है इसको लेकर काफी पॉजिटिव जेस्चर है जो कि दिखाया। पांच बैचेस के अंदर दस हजार टन जो है वो हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे, दो सौ ट्रक है जो कि नियर बाय जाएंगे। इसके अलावा पहले ईरान ने भी बोला था कि भाई आप चाबहार पोर्ट से भी भेज दो, क्योंकि पहले तो हम लोग अफगानिस्तान में जो डेवलपमेंट करते थे ना वो चाबहार पोर्ट के माध्यम से ही करते थे, लेकिन इस बार जो है वो शॉर्ट रूट हमें पता है पाकिस्तान तो ओपन करेगा ही, क्योंकि तालिबान बोलेगा तो करना पड़ेगा, इसलिए हमने शॉर्ट रूट है जो कि अपनाया, ठीक है। चलिए ये वाली बात है। इसके अलावा दोस्तों और इसके अंदर कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, है ना। आगे बात करते हैं इंडियन एयरफोर्स दोस्तों पिच करेगी हमारे indigenous light combat aircraft Tejas को, एम के वन एयरक्राफ्ट को, अलॉन्ग विद द बाकी सारे पार्टिसिपेंट जो कि सिंगापुर के अंदर एयर शो है जो कि नेक्स्ट वीक में होने वाला है, ठीक है। काफी फेमस वर्ल्ड एयर शो कहां पे होगा? सिंगापुर के अंदर होगा। पेपर में पूछेंगे, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे हम लोग चाहते हैं कि तेजस की कैपेबिलिटीज दिखाएं और तेजस को भी फिर हम लोग क्या करें, एक्सपोर्ट करें, बेचें, हम भी बिजनेस करें, है ना। इसलिए दोस्तों तो 44 मेंबर का एक कंटीजेंट है जो कि इंडियन एयरफोर्स का चैंगी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, काफी बड़ा एयरपोर्ट है सिंगापुर के अंदर। तो वहां पे 12 फरवरी से दोस्तों यहाँ पे 15 से 18 फरवरी के बीच में ये एयर शो है जो कि चलने वाला है, ठीक है गाइस। और बाय एनुअल इवेंट है, दो साल के अंदर एक बार है जो कि करवाया जाता है। यहाँ पे क्या होता है, जो पूरी ग्लोबल एविएशन इंडस्ट्री है ना, वो अपने अपने जो तामझाम जो जितने भी एडवांस फाइटर फाइटर प्लेन्स हो, चाहे फिर आपके आ, किसी भी प्रकार से हेलीकॉप्टर हो, कोई भी अगर आपका एविएशन से रिलेटेड कुछ भी इनोवेशन, कुछ भी बड़ी चीज़ है, वो सब यहाँ पे दिखाई जाती है। उसके बाद दुनिया देखती है, फिर उसको खरीदती है, डील्स होती है इस तरह के। तो यहाँ पे हम लोग भी जो है दोस्तों क्या करने वाले हैं, डिस्प्ले करने वाले हैं, ठीक है। होपफुली इंडिया को भी कुछ मिले यहाँ पे। इससे पहले भी दोस्तों इंडियन एयरफोर्स ने भी पार्टिसिपेट किया था, सिमिलर शो थे। एक लीमा था, लीमा 2019 में करवाया गया था मलेशिया में, वहां पे भी पार्टिसिपेट किया था। दुबई एयर शो भी हुआ था अभी लास्ट ईयर, आपको मालूम है, वहां पे भी हमने पार्टिसिपेट किया था।
ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, है ना। ये हमने दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा हमारा जो तेजस है एलसीए बनाने की शुरुआत 1984 के अंदर है, जो कि हमने करी थी जब हमने एस्टैब्लिशमेंट किया एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी का, ओके, ताकि एलसीए प्रोग्राम है जो कि वो स्टार्ट कर सके, लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हम लोग खुद बना सके। 84 की बात है, है ना। हम चाहते थे कि मिग 21 फाइटर प्लेन्स को रिप्लेस करें। डिजाइन किया गया एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के द्वारा, डीआरडीओ ने भी हेल्प करी और एचएएल के द्वारा तेजस को मैन्युफैक्चर है जो कि किया गया। फीचर क्या है, बहुत ही लाइट है, स्मॉल है, है ना, multi role supersonic fighter aircraft है, air to air, air to surface बहुत ही प्रिसाइसली जो है वो अटैक करता है, air to air refuel, refuel भी हो सकता है कि पेलोड कैपेसिटी 4000 केजी की है, सामान है जो कि इसमें 4000 केजी तक ये देख सकता है। स्पीड है इसकी मैक 1.8, है ना, आज काफी अच्छी खासी स्पीड है, 2000 किलोमीटर पर आवर से भी ज्यादा की स्पीड है, ओके। और रेंज जो एयरक्राफ्ट की है वो 3000 किलोमीटर ये एक डिस्टेंस में जा सकता है और जरूरत पड़ने के ऊपर एयर टू एयर रिफिलिंग भी जो है वो फ्यूल की करवा सकता है, ठीक है। कई सारे वेरिएंट भी है तेजस के। एक ट्रेनर है दोस्तों, 2 सीट का ऑपरेशनल कन्वर्जन ट्रेनर है, ट्रेनिंग के लिए काम आता है पायलट्स के। एक नेवी के लिए बनाया गया हमने, एक एम के टू है और एक एम के वन ए, ये एडवांस है सबसे, जो कि हमने अभी रिसेंटली इंप्रोवाइज करके बनाया है, ठीक है। आगे बात करते हैं पेज नंबर 9 की तरफ। यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो एनसीबी नेवी ने भी गुजरात कोस्ट के ऊपर भी 750 केजी के जो ड्रग है वो सीज करे हैं, मतलब 750 केजी, जिसके अंदर हेरोइन, हशीश और भी कई चीजें हैं जो कि अवेलेबल थी, ये देखिए हम, ओके। इसके अलावा हम लोग बात करेंगे हमारे इतिहास का दोस्तों अब तक का सबसे बड़ा bank फ्रॉड। पहले तो दोस्तों bank फ्रॉड में इंडिविजुअल लोग ही थे, विजय माल्या था, नीरव मोदी और मेहुल चौकसी ने तो पीएनबी को चूना लगाया, माल्या साहब ने बहुत सारे बैंकों को चूना लगाया। अभी दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन भी चूना लगाने लग गई है। तो अभी क्या हो गया है कि एक सीबीआई ने दोस्तों एपीजे शिपयार्ड करके एक कंपनी है, उसने दोस्तों टोटल 22,000 करोड़ का चूना है जो कि लगा दिया बैंकों को, इसके बारे में पढ़ेंगे। इसके अलावा एक और ये बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज है, इसके बारे में भी पढ़ेंगे। चलिए ठीक है, तो सबसे पहले सीबीआई ने दोस्तों बुक किया गुजरात बेस्ड एबीजी शिपयार्ड लिमिटेड को, उसके डायरेक्टर्स को, क्योंकि उन्होंने क्या किया है, 22,000 करोड़ का लॉस है दोस्तों जो कि बैंकों को करवाया। और टोटल bank पता है कितने थे इसमें, 28 bank है। एक्चुअली क्या होता है कि जब किसी बड़ी कंपनी को पैसा चाहिए होता है तो कई सारे bank थोड़ा-थोड़ा अमाउंट देकर, है ना, एक ग्रुप बनाते हैं और थोड़ा-थोड़ा अमाउंट मिलाकर उसको देते हैं, ओके। और एक bank है जो कि उसको लीड करता है, तो यहाँ पे जो लीड करने वाला था वो आईसीआईसीआई bank था। बिगेस्ट एवर bank फ्रॉड है जो कि अभी तक का रजिस्टर किया गया है। एफआईआर दोस्तों ऋषि कमलेश अग्रवाल, यहाँ पे संथानम अश्वनी, सुशील रवि, और एपीजे इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड, इन सबके खिलाफ है जो कि करवाई गई है। ठीक है, एसबीआई के द्वारा ये कंप्लेन है जो कि करवाई गई है और इसके अंदर कंप्लेन में criminal conspiracy, cheating, criminal breach of trust, abuse of official position, ये सारे चार्जेस हैं जो कि लगाए हैं। ठीक है गाइस, तेरह प्रीमिसेस है इनके देश में, उनकी जांच पड़ताल है जो कि यहाँ पे करी जा रही है। ये जानकारी दोस्तों कैसे मिली कि इन्होंने फ्रॉड किया है? फॉरेंसिक ऑडिट के वजह से मिली है। ओके, तो ये दोस्तों हमारे लाइट में कब आया? जब एक ऑडिट रिपोर्ट आई जिसमें लोन स्टेटमेंट का बारे में बताया गया 2012 से 2017 के बीच में। ठीक है, कंप्लेन के तहत बताया गया कि जो पैसा बैंकों ने इनको दिया था ना काम में लेने के लिए, कंपनी को आगे बढ़ाने के लिए, इन लोगों ने उस पैसे को मिस अप्रोप्रिएशन किया, उसको गलत तरीके से पर्सनल चीजों में, अपने पुराने असेट क्रिएट करने में, है ना, ऐसी जगह पे उस पैसे को खर्चा किया जिसमें कोई भी कंपनी की ग्रोथ नहीं होती। अगर आपको कोई कंपनी लोन दे रही है दस लाख रुपए का, अगर आपकी कंपनी को, तो वो किस लिए दे रही है? ताकि आप कंपनी को आगे बढ़ाओ। अगर आप दस लाख रुपए की गाड़ी वाड़ी लेके चिल करने गोवा चले जाओगे फॉर एग्जाम्पल, तो वो गलत चीज है ना, तो bank उसमें आपके ऊपर केस है जो कि कर सकता है। फिर इन्होंने पता है और बड़ा गेम क्या खेला, पहले तो लोन भी ले लिया, उसको गलत तरीके से काम में भी ले लिया, उसके बाद में ये घोषित कर दिया कि हमारी कंपनी तो चले नहीं पा रही है। दुनिया के अंदर जो शिप्स है, जो क्योंकि ये कंपनी शिप बनाती है, कार्गो बनाती है, तो दुनिया में डिमांड ही नहीं है। अब डिमांड नहीं है तो हमारी कंपनी बैंकरप्ट हो गई है, बैंकरप्ट हो गई है तो हमारा जो आपको जो पैसा दिया हुआ था वो एनपीए हो गया है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट में चला गया है। तो फाइनली दोस्तों इन्होंने जो है वो इंसॉल्वेंसी के लिए डाल दी खुद की कंपनी और नॉन परफॉर्मिंग एसेट घोषित कर दिया 2017 के अंदर। बैंकों को भी लगा कि भाई चलो कोई बात नहीं, डूब गया पैसा। लेकिन जब अभी रिसेंटली दोस्तों फॉरेंसिक ऑडिट रिपोर्ट आई जो कि अर्नेस्ट एंड यंग करके एक फॉरेन कंपनी है उसके द्वारा किया गया, तो उसमें दोस्तों ये सारी जानकारी है जो कि आई है कि अनस्टेटेड पर्पस के लिए काम में गया है, सिंगापुर बेस्ड एक सब्सिडरी कंपनी उधर पैसा लगा दिया इन्होंने, है ना, और, और भी कई सारे पार्टीज को जो है इन्होंने पैसा दिया, रिलेटेड पार्टीज मतलब फाइनेंस से रिलेटेड ही, ठीक है गाइज। और ये सारी जानकारी जो कि यहाँ पे दी गई है। बहुत बड़ा चूना लगाया यार, बहुत ही बड़ा। चलिए ठीक है, ये आप देख सकते हैं एपी एबीजे कंपनी दोस्तों, ये ग्रुप ऑफ कंपनीज है, इसकी एक कंपनी है जो कि शिपयार्ड लिमिटेड कंपनी है, ठीक है। 1985 में इसकी शुरुआत हुई मुंबई में, ऋषि राम स्वरूप, डीबी गुप्ता, ये सारे के सारे इस कंपनी के ओनर्स हैं जिनके खिलाफ क्या किया गया है, केस किया गया है। ये डिजाइन को, शिप को बिल्ड करना, रिपेयर करना, ओके। इन्होंने डेढ़ सौ, दो सौ के आसपास शिप्स बनाए हैं, चालीस पचास के आसपास फॉरेन में एक्सपोर्ट भी करे हैं, ओके, ये सब है। तो 1985 में मुंबई में इसकी शुरुआत हुई, सूरत और देहात है गुजरात में, वहां पे इन्होंने दोस्तों 2010 में वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड करके एक कंपनी उसको अक्वायर किया, ओके, गोवा के अंदर भी यूनिट लगाई रिपेयर करने की, जो कि सबसे बड़ी प्राइवेटली मेंटेनेंस फैसिलिटी जो है वो मानी जाती है। इंडिया का one of the largest private ship builder company बन गई दोस्तों ये। ओवर द टाइम कैपेसिटी इसकी 20 टन जो है ना वेट की वो संभालने की हो गई। उसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी इन्हें टेंडर दिए, नेवी ने भी इन्हें टेंडर दिए। ओके, उसके बाद में सरकारी टेंडर भी मिला, काफी पैसे भी आए। लेकिन फाइनली दोस्तों ये देखो काफी पैसा मिला। 2011 में 130 मिलियन डॉलर की डील हुई इंडियन नेवी के साथ। उसके बाद में 5 बिलियन रुपए की डील हुई। लेकिन फाइनली 2017 में इन्होंने एग्री कर दिया कि हम कंपनी को इंसॉल्वेंसी के अंदर डाल रहे हैं। और अब पता चला है कि इन्होंने तो चूना लगा दिया। <laughs> अब देखते हैं अभी जब थोड़ा सा इसके ऊपर और जांच पड़ताल होगी तो और भी कई सारे लोगों के नाम आएंगे, बड़े बड़े लोगों के। ऐसा पॉसिबल नहीं है कि इतना बड़ा आ, चूना जो है वो किसी bank के लोगों के मिले बिना, हायर ऑफिशियल के मिले बिना हो जाए। ऐसा पॉसिबल नहीं है, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। थियोरेटिकली तो खैर बहुत कुछ पॉसिबल है, लेकिन वो ओवर द टाइम में पता चलेगा कि किसने क्या क्या हुआ है। ठीक है, आगे बात करते हैं दोस्तों, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आपको किस्सा सुनाता हूं। आपको मालूम है दोस्तों गांव के अंदर हालत बहुत ही खराब है, है ना। ना तो स्कूल की हालत अच्छी है, ना कोई हॉस्पिटल है, ना कोई मेडिकल सुविधा है। ओके, रोडें भी सब जगह पे बहुत अच्छी नहीं होती गाँव के अंदर, बहुत ही ज़्यादा समस्या है, मतलब फिर काम वाम तो भूल ही जाओ, बहुत ही मुश्किल है। तो यहाँ पे दोस्तों उड़ीसा के एक गाँव ने क्या किया है, सरपंच के इलेक्शन होने वाले थे। अब सरपंच के इलेक्शन या कोई भी इलेक्शन होते हैं तो मंत्री जी आते हैं, प्यारी प्यारी चार बातें करते हैं, दो बॉटल देते हैं और मीठे मीठे वादे करके चले जाते हैं 5 साल के लिए। फिर 5 साल बाद लौट के आते हैं। इस बार दोस्तों गांव के लोगों ने सोच लिया कि कुछ भी हो जाए इनको एग्जाम दिलाना है, विथआउट एग्जाम दिलाए इनको जो है वोट डालना ही नहीं है। तो जित गांव के लोगों ने डिसाइड किया कि हम लोग इनका एक रिटर्न एग्जाम करवाएंगे <laughs> सरपंच के इलेक्शन के लिए। तो गांव के लोग अड़ गए कि हम वोट करेंगे ही नहीं अगर आप वो नहीं करोगे तो, रिटर्न एग्जाम नहीं दोगे तो। तो सारे सरपंच बोले कि भाई ठीक है दे देंगे। अब उसके अंदर दोस्तों बहुत ही बढ़िया पेपर है जो कि सेट किया गया। उस क्वेश्चन के अंदर पेपर में पता है क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए, है ना, कि आपके 5 प्राइम ऑब्जेक्टिव क्या होंगे। ओके, जो अगर इलेक्शन लड़, लड़ने के आपके 5 मुख्य कारण क्या हैं। इसके अलावा अगर आप सरपंच बन गए तो आपके 5 साल के लिए गोल्स क्या होंगे। बिल्कुल यूपीएससी मेंस जो है इनसे दिलाया गया एक तरीके से, है ना। अगर आप पॉलिटिक्स में सोशल सर्विस के लिए आए हो तो आप अपने सोशल वर्क गिनाइए पहले कौन कौन से सोशल वर्क किए। और अगर आपने सोशल वर्क किए तो 5 ऐसे लोगों के नाम बताओ जो कि सोशल वेलफेयर से संबंधित लोग हैं, ठीक है। अगर आप, और इसके अलावा कौन सी ऐसी लोगों की प्रॉब्लम है जो कि आप जीतने के बाद में सॉल्व करोगे, है ना। और क्यों आप पंचायत का इलेक्शन लड़ना चाहते हो, वार्ड की पॉपुलेशन कितनी है, लोग कितने हैं, पहले हेड कौन थे, उन्होंने क्या काम किया है। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन जो है उनको दिए गए और सरपंचों को बड़ा एम्बेरसमेंट फील हुआ। <laughs> और उन्होंने ये भी बोला कि भाई हमसे लिखवा तो लो लेकिन इस बात को पब्लिक मत करना, लेकिन किसी ने इसको पब्लिक कर दिया और आज द हिंदू के अंदर छपा हुआ है। <laughs> ठीक है, तो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग है जो कि यहाँ पे देखने को मिला है। तो मालूपाड़ा रेसिडेंट्स है कई सारे यहाँ पे काफ़ी बेसिक फैसिलिटीज ही अवेलेबल नहीं है, रोड नहीं है, टीचर्स नहीं है स्कूल में पढ़ाने के लिए, कॉलेजेस में पढ़ाने के लिए। तो इसलिए दोस्तों उनके द्वारा ये फैसला है जो कि किया गया है। चलिए आगे, ऐसा दोस्तों पूरे देश में हो जाए ना, एमएलए के इलेक्शन में और एमपी के इलेक्शन में, तो मजा ही आ जाए। मतलब इनको भी एक बार पेपर दिलाओ, दो साल बाद इनका पेपर आउट करवाओ, उसके बाद वापस से पेपर दिलाओ, फिर नंबर ऊपर नीचे करवाओ, फिर है ना इनको बैठे रहने दो दो तीन साल और पैसे लगाते रहने दो, तब जाके पता लगेगा कि एक स्टूडेंट जो है वो किस प्रॉब्लम से गुजरता है। चलिए आगे बात करते हैं दस संडे के इंडियन एक्सप्रेस को लेकर। संडे के इंडियन एक्सप्रेस की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों कल जो है एक वॉल्केनो, वॉल्केनिक इरप्शन तो हुआ, लेकिन वॉल्केनिक इरप्शन के साथ में दोस्तों स्ट्रॉम भी आ गया। तो इसको बोला जाता है वॉल्केनिक स्ट्रॉम, जो कि आपको माउंट एटना जो सिसिली इटली के अंदर है वहां पे देखने को मिला। देख सकते हो आप, बहुत ही खतरनाक नजारा है, वॉल्केनिक इरप्शन भी है, स्ट्रॉम भी साथ में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ओके, इटली के आसपास जो एरिया है दोस्तों मेडिटेरियन का, एड्रियाटिक सी का, यहाँ पे आपको काफी वॉल्केनिक इरप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कैंपी है, है ना, वेसुवियस है, स्ट्रॉम्बली है दोस्तों, पेनारिया, ये रहा आपका एटना, है ना, वोल्केनो। तो ये सारे के सारे आपके मेजर वॉल्केनोज हैं और ये एक्टिव है, सारे के सारे देखने को मिलते हैं। आगे बात करते हैं आईपीएल ऑक्शन को लेकर। इस बार दोस्तों जो आईपीएल ऑक्शन में सबसे महंगे खिलाड़ी जो आ, जिनका सेलिंग प्राइस यहाँ पे 15 करोड़ 25 लाख रुपए मुंबई इंडियंस टीम ने खरीदा है ईशान किशन को। 2 करोड़ बेस प्राइस था, 7 गुना ज्यादा है जो कि इनको पैसे मिले। पेपर में पूछते हैं इसलिए बता रहा हूँ, बाकी I don't like ये प्लेयर को बेचना खरीदना, सुन के ही थोड़ा अजीब लगता है। <laughs> ठीक है, चलिए तो आईपीएल मेगा ऑक्शन बेंगलुरु के अंदर हुए। अभी तक के इतिहास की अगर मैं बात करूं आ, कि सबसे ज्यादा पैसे आईपीएल में खेलने के लिए किसको मिले, तो मेरे क्रिस मॉरिस दोस्तों प्लेयर है। क्रिस मॉरिस को मेरे ख्याल से लास्ट आईपीएल था राजस्थान रॉयल्स के द्वारा कोई 16 करोड़ समथिंग है जो कि दिए गए थे, जो कि आईपीएल इतिहास में सबसे ज्यादा है। सेकंड नंबर पे युवराज सिंह है 16 करोड़ के आसपास। क्रिस मॉरिस ने तो दोस्तों सोलह करोड़ रुपए लिए और मेरे ख्याल से आ, एक करोड़ रुपए एक रन के हिसाब से बनाए होंगे आईपीएल के अंदर कोई। <laughs> ठीक है, बहुत ही खराब परफॉर्मेंस थी। तो ये इस बार के आईपीएल के मैक्सिमम लोग हैं। चलिए आगे बात करते हैं जनसत्ता। जनसत्ता की बात करें तो फ्रंट पेज के ऊपर सारे कॉमन है और ठीक है, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों राजस्थान सौर ऊर्जा को लेकर। ठीक है, और यहाँ पे एक चीज एक और बता रखी है कि वैलेंटाइंस डे के टाइम पे आपको मालूम है काफ़ी शॉपिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, इंडिया में नहीं पूरी दुनिया के अंदर। तो प्लीज़ मेक श्योर कि कोई आप एक्सपेंसिव चीज़ें ना खरीदें और बिल्कुल भी ना दें, क्योंकि ये कोई तरीका नहीं है किसी को कोई भी चीज़ दिखाने का। लेकिन यहाँ पे यही बताया गया है, डाटा जो यहाँ पे दिया गया है ना उसमें ये दिखाया गया है कि जो आ, जो बहुत महंगी चीज़ें होती है उनकी सेल बहुत ज़्यादा होती है, है ना, इसलिए ब्रेकअप्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं आज के टाइम पे पूरी दुनिया भर में। <laughs> तो 14 फेब को पैचअप भी दुनिया में सबसे ज़्यादा होते हैं और ब्रेकअप भी दुनिया में ज़्यादा होते हैं, है ना। तो प्लीज़ अपने आ, जो है रिलेशन की फाउंडेशन मनी, पैसा, एक्सपेंसिव गिफ्ट, इनके तौर पे मत रखो, क्योंकि ज़्यादा टाइम तक नहीं चल पाएंगे। <laughs> उधारी उधारी करके एक बार तो कर लोगे, बाद में कहाँ से करोगे। <laughs> ओके, अगर पैसे हो तब भी नहीं होनी चाहिए इनफैक्ट, है ना। इसीलिए दोस्तों ब्रेकअप भी बहुत होते हैं। ओके <laughs> तो प्लीज़ ऐसा ना करें। ओके, चलिए आगे बात करते हैं भारत राजस्थान को लेकर। देखो राजस्थान जो है इंडिया में नंबर वन स्टेट बन चुका है जहां पे सोलर एनर्जी का प्रोडक्शन है जो कि हो रहा है। सोलर एनर्जी प्रोडक्शन के अंदर हमारे देश में दोस्तों नियर बाय 50 गीगावाट का प्रोडक्शन सोलर के माध्यम से होता है। ठीक है, उसके अंदर 10 गीगावाट का जो प्रोडक्शन हो रहा है वो राजस्थान के अंदर हो रहा है। आपको मालूम है जोधपुर में बांडला जो है सबसे बड़ा, पूरी दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क है। और सेकंड नंबर पे जो है यहाँ पे 20% हिस्सेदारी अकेले राजस्थान की है। सेकंड नंबर पे गुजरात है आई गेस मेरे ख्याल से, और सेकंड नंबर पे गुजरात, कर्नाटका, है ना, इस तरीके से है। हाँ ये देखिए दूसरे नंबर पे है कर्नाटका और तीसरे नंबर पे गुजरात है। ठीक है, तो अगर मैं इंडिया की बात करूं तो हम लोग अभी भी दोस्तों क्या करते हैं, 53% जो प्रोडक्शन है वो कोल के माध्यम से कर रहे हैं। इसके अलावा गैस 6.7, इसके न्यूक्लियर तो बहुत ही कम है 1.8%, और रेन्यूएबल एनर्जी हम लोग 36% का हमारी जो टोटल रिक्वायरमेंट है उसका 36% हम लोग रेन्यूएबल एनर्जी से कर रहे हैं। ठीक है, जो कि ये अब इसमें रेन्यूएबल एनर्जी के अंदर लार्ज हाइड्रो पावर है 12 जो पानी वाला है, विंड पावर है 10% और सोलर है 9.8%। तो इसको दोस्तों नंबर को काफी आगे बढ़ाने को लेकर बोला गया है। ठीक है, इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है। दो प्रकार से दोस्तों हम लोग सोलर एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, एक फोटोवोल्टेइक इलेक्ट्रिसिटी के माध्यम से, एक सोलर थर्मल इलेक्ट्रिसिटी। फोटोवोल्टेइक में तो आपको मालूम है छतों के ऊपर रूफ पे लगा दिए जाते हैं पैनल, और सोलर थर्मल इलेक्ट्रिसिटी में जैसे कि थर्मल एनर्जी बनती है उसी तरीके से आपके मिरर्स लगा के जो है वो काम किया जाता है। ये देखिए ये तो आपके नॉर्मल है, है ना, फोटोवोल्टेइक, ये पैनल लगे हुए हैं आपके पैनल, ओके, इस तरीके से फिर ग्रिड से कनेक्ट कर देते हैं इसको। पहले आपके घर में काम में आएगा, जो बचेगी वो ग्रिड में जाके सरकार काम में ले लेगी। इसी प्रकार से सोलर थर्मल टेक्नोलॉजी है, ये मिरर्स लगाए जाते हैं, ओके, इससे पूरा का पूरा प्रोसेस होके फिर ये ग्रिड से कनेक्ट होता है। ठीक है, चलिए तो हम लोग दोस्तों क्या है ट्रॉपिकल बेल्ट के अंदर लाए करते हैं ना, एक तरीके से हम लोग ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हमारे यहाँ से जाता है ना, पास होता है, तो गर्मी पड़ती है, ऐसी बात नहीं है। हमारे यहाँ पे 300 दिन तो जो है सनलाइट आती आती है ऑन एन एवरेज, जिसमें से 2300 से लेकर 3000 घंटे जो है वो सनशाइन रहती है। इससे हमारे पास में 5000 ट्रिलियन के डब्ल्यू एच के बराबर सनलाइट प्रोडक्शन है जो कि हम लोग कर सकते हैं। हम लोग फास्टेस्ट डेवलपिंग इंडस्ट्री है दोस्तों, क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर काफी काम कर रहे हैं और अभी हमारे 50 गीगावाट के आसपास है जो कि कैपेसिटी है, है ना। हमने दोस्तों 42 सोलर पार्क भी स्टैब्लिश करे हैं सोलर प्लांट को बढ़ाने के लिए, और हमारा टारगेट है कि 100 गीगावाट जो है सोलर पावर हम लोग प्रोड्यूस करें 2022 तक, जिसमें से 175 गीगावाट टोटल रिन्यूएबल होगा और उसमें 100 तो सिर्फ सोलर होगा, ठीक है। और जॉब भी क्रिएट होती है, जब आप एक गीगावाट का प्लांट लगाते हो सोलर का तो 4000 नौकरियां मिलती है। तो अगर आप इस तरीके से 100 गीगावाट लगाओगे तो आप देख सकते हो नियर बाय नियर बाय कितनी हो गई, 4 लाख के आसपास जॉब भी क्रिएट है जो कि हो सकती है, है ना। हमने पेरिस क्लाइमेट डील के भी हम पार्ट है, जिसमें हमने बोला था कि हम लोग 33 से 35% जो है कार्बन जो इमिशन है उसको कम करेंगे 2030 तक, 2005 के लेवल पे लेके जाएंगे। 40% इलेक्ट्रिसिटी पावर जो है अभी भी हम लोग नॉन फॉसिल फ्यूल से ले रहे हैं, उसी को नंबर को कम करने की जरूरत है, ठीक है। चलिए, हमारे यहाँ पे मेजर सोलर पार्क है Bhadla Rajasthan, Jodhpur, Pavagada Karnataka, Kurnool and so on. Rewa paper में पूछते हैं, मध्य प्रदेश, ये सारे पेपर में आते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं आज के द हिंदू की। सेकंड डे आईपीएल ऑक्शन का था, यह हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। और यहाँ पे ऑक्सफैम आपको मालूम है दोस्तों एक एनजीओ है जिसका एफसीआरए जो है वो कैंसिल कर दिया है। तो यूके ने रिक्वेस्ट करी है कि ऑक्सफैम का आ, इंडिया जो है उसके काम को वापस से एफसीआरए से इंक्लूड कर दिया जाए, क्योंकि वो 16 राज्यों में काम करता है तो बहुत लोगों को हेल्प नहीं कर पाएगा अगर उसके पास में एफसीआरए नहीं होगा तो। इसके बारे में यहाँ पे स्टालिन ने दोस्तों ममता को बैक किया है, वो बताया गया है। यहाँ पे गोवा उत्तराखंड के अंदर आज इलेक्शन है दोस्तों। नेवी, श्रीलंका नेवी ने दोस्तों 12 तमिल फिशरमैन को जो है वो अरेस्ट कर लिया है, ठीक है, सीज कर लिए दो बोट। एक्चुअली क्या है, पानी का पता तो लगता नहीं है किसकी बॉर्डर किसकी है, तो वो थोड़े से अंदर चले जाते हैं तो फिर पकड़े जाते हैं। ऐसा हमेशा इंडिया पाकिस्तान, इंडिया श्रीलंका यहाँ पे चलता रहता है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों कुछ भी और खास इंपॉर्टेंट नहीं है, तो फ्रंट पेज पे कुछ भी खास इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है पेज नंबर 8। यहाँ पे बात करेंगे एलआईसी को लेकर, ठीक है गाइस। तो एलआईसी आपको मालूम है दोस्तों देश के पीएसयू के अंदर सबसे बड़ी कंपनी दोस्तों मानी जाती है, जिसने बहुत ही अमेजिंग काम किया है। मतलब बिल्कुल मतलब पॉलिसी से ही दोस्तों उन्होंने मार्केट को डोमिनेट कर दिया। 60% इंश्योरेंस का जो शेयर मार्केट शेयर है, वो मार्केट जो शेयर है वो एलआईसी के पास से देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये एक ऐसी सरकार के लिए दोस्तों कंपनी थी जो कि डेली आपको सोने का अंडा हर साल दिया करती थी। अभी सरकार सोच रही है कि हर साल अंडा क्यों लेना है, एक ही बार काट के सारे अंडे निकाल लो। तो इसका आईपीओ है जो कि फाइनली आ रहा है। 5% दोस्तों यहाँ पे स्टेक जो है वो दिया जाएगा। 10% यहाँ पे जिन लोगों के पास में ऑलरेडी एलआईसी है उनको दिया जाएगा, 5% एम्प्लॉयज के लिए होगा। तो ऐसे 31 करोड़ शेयर है जो कि कुल मिला के 5% को रिप्रेजेंट करेंगे, तो कुल मिला के 20% है जो कि यहाँ पे जाएगा, ठीक है। 5% सेल करने के लिए बोला है ओपन मार्केट में एलआईसी, जो कि आईपीओ आएगा ना तब। ओके गाइस, ये वाली बात है, ठीक है।
चलिए, और इसकी वैल्यू आप देख सकते हैं 5 लाख करोड़ के आसपास की इसकी वैल्यू है। 31 मार्च को इसका आईपीओ है जो कि आ सकता है। और ठीक है, इसके अलावा सेबी के अंदर दोस्तों इन्होंने पेपर फाइल कर दिए हैं। वैसे तो सबसे पहला काम ये होता है कि आ, आप क्या करो, DHRP करो, है ना, ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस है जो कि आप सेबी के साथ में को देते हो, डॉक्यूमेंट्स देते हो, तो वो काम यहाँ पे हो चुका है। ठीक है, अभी वैसे खैर थोड़े नंबर एलआईसी के थोड़े खराब हो गए क्योंकि अभी बहुत लोगों की डेथ हो गई थी कोविड के अंदर, तो बहुत लोगों के पास में एलआईसी थी तो उनके परिवार को आपको मालूम है आ, पैसा मिलता है, ये बहुत अच्छी बात है। मैं भी आपको हमेशा ये सजेस्ट करूंगा कि अपने परिवार की और खुद की, है ना, जो सबसे सस्ते में एस बी आई बहुत सस्ते में कर देते हैं यार एलआईसी और एसबीआई करवा लो यार, लाइफ इंश्योरेंस बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है, हम रहे ना रहे लेकिन पीछे वालों को उससे बहुत हेल्प मिलती है, फाइनेंशियली सपोर्ट है जो कि मिल जाता है ना, वो वाली कहानी है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि पहले 2019-20 में 17,000 करोड़ रुपए का क्लेम हुआ था, 6.86% टोटल क्लेम, टोटल क्लेम 6.86% है, लोगों ने क्लेम किया 17,000 करोड़ का। लेकिन जब पेंडेमिक आया तो दोस्तों तो ये 8.3 हो गया। 2021 के अंदर 23,000 करोड़ रुपए जो कि लोगों को देने हैं एलआईसी के द्वारा या उन्होंने दिए, जब लोगों की डेथ हो गई है तो उनके द्वारा क्लेम किया गया है। ठीक है, और इस बार भी अभी तक तो 21,000 करोड़ तो इनका ऑलरेडी हो चुका है, तो 14% के आसपास जा रहा है। ओके, चलिए, तो ये बात है जो कि यहाँ पे नंबर्स बताए गए हैं, है ना। ऑल राइट, ठीक है, आगे बात करें एलआईसी की तो 1956 में दोस्तों इसकी शुरुआत करी गई इंश्योरेंस और फाइनेंस सर्विसेज। 56 में एम आर कुमार इसके चेयरमैन है, मुकेश गुप्ता एमडी है, और life insurance, health insurance, investment management, mutual fund सारे काम करती है। इनकम देखिए, अगर आप इनकम देखोगे नेट इनकम तो 2.5 लाख करोड़ रुपए है जो कि सरकार को कमा के दिया है एक साल के अंदर एलआईसी ने, है ना। और एक सवा लाख के आसपास तो लोग इसमें काम करते हैं और 13 लाख दोस्तों इसके एजेंट्स हैं जिनको भी काम है जो कि मिलता है एलआईसी से इनडायरेक्टली। ओके, देश में सबसे पहले लाइफ इंश्योरेंस की जब बात होती है तो ओरिएंटल लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है जो कि भारत में आई थी कोलकाता के अंदर 1818 के अंदर। उस टाइम पे दोस्तों यूरोपियन लोग जो इंडिया में रहते थे ना, उन्हीं वो लोग ही इंश्योरेंस करवाया करते थे, है ना। उनकी जान की ज़्यादा वैल्यू थी <laughs> इन लोगों को ऐसा लगता था कि उनकी जान की वैल्यू थी सिर्फ, हाँ बाकी लोग तो करवाते नहीं थे और इंडियंस को काफ़ी महंगा मिलता था, तो यूरोपियन लोग ही जो कि करवाया करते थे इंश्योरेंस। धीरे धीरे फिर हमारे दोस्तों जो सुरेंद्रनाथ टैगोर है उन्होंने एक कंपनी की शुरुआत करी, हिंदुस्तान इंश्योरेंस सोसाइटी, ओके, जो कि बाद में जाके क्या बनी, एलआईसी बनी, लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन बनी। तो इन्होंने दोस्तों इंडियंस के लिए करना चालू किया। ठीक है गाइज, चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट। यहाँ पे 1870 के अंदर Bombay mutual life insurance company भी आई। उसके बाद में 84 के अंदर postal life insurance company, Bharat insurance company, United India, उस तरीके से फिर इंश्योरेंस चल पड़ा। ठीक है, एलआईसी का कंट्रीब्यूशन अगर मैं 5 ईयर प्लान्स में बात करूं तो देखिए 56 के टाइम पे दोस्तों 184 करोड़ का इन्वेस्टमेंट। आज के टाइम पे अगर आप देखोगे तो 28 लाख करोड़, 28 लाख करोड़ का, ठीक है, कंट्रीब्यूशन, बहुत ही अमेजिंग। ओके, चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट कंट्रीब्यूशन मतलब इन्वेस्टमेंट के तौर पे टोटल। पेज नंबर 14 की बात करें तो यहाँ पे Singapore, sorry Bangalore open ATP challenger tournament के बारे में बात करेंगे और यहाँ पे FIFA club football world cup के बारे में। तो यहाँ पे अभी recently Bangalore open ATP challenger tournament है जो कि हुआ था, ओके, जिसको किसने जीता है, चाइनीज ताइपे के प्लेयर है यहाँ पे चुन हैसिन, उनके द्वारा दोस्तों इस टूर्नामेंट को जीत लिया गया है, ठीक है। Bengaluru open ATP challenger, okay, Indian tournament है, ध्यान रखो। आगे बात करते हैं जो कि है दोस्तों आपके FIFA club world cup championship को लेकर। जैसे कि एक तो फीफा वर्ल्ड कप होता है, अभी कतर में होगा, है ना, लेकिन एक क्लब का भी वर्ल्ड कप होता है जिसमें क्लब जो है दुनिया के पार्टिसिपेट करते हैं और वर्ल्ड कप जीतते हैं। तो उसके अंदर दोस्तों, ठीक है, किसने, चेल्सी ने दोस्तों इस टूर्नामेंट को जो है वो जीत लिया है, ठीक है गाइस। फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि इन्होंने इस टूर्नामेंट को जीता है, है ना, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो 2000 के अंदर इस टूर्नामेंट की शुरुआत हुई, इंटरनेशनल टूर्नामेंट है, 7 टीमें जो है फाइनल्स में खेलती है अलग अलग कॉन्टिनेंट्स है, जिसमें चेल्सी फर्स्ट टाइम चैंपियन अभी रिसेंटली बना है, 4 बार रियल मैड्रिड है जो कि मैक्सिमम टाइम यहाँ पे जीत चुका है। इंडियन एक्सप्रेस की बात करें तो यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे एलआईसी के बारे में बताया गया है आईपीओ को लेकर, है ना, वो तो हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। और यहाँ पे देखिए दो अंडर 19 के जो हमारे प्लेयर थे जिन्होंने कोविड में अपने फादर को खो दिया, उन्होंने अपने फादर की फेवरेट आईपीएल टीम के द्वारा उनको टीम में खेलने के लिए आ, बुलाया गया है, मतलब उनको इंक्लूड किया गया है ना, काफ़ी अमेजिंग बात। चलिए आगे बात करते हैं जो कि फूड सिक्योरिटी को लेकर है। गवर्नमेंट ने दोस्तों रिसेंटली अप्रूव किया था अम्ब्रेला स्कीम, क्या हम हमारी पुलिस फोर्सेस को मॉडर्नाइजेशन करेंगे, समझ गए। आने वाले 5 सालों के लिए यहाँ पे दोस्तों 26,000 करोड़ रुपए का बजट है जो कि सैंक्शन किया, जिसमें से 26,000 करोड़ में से 18,000 करोड़ रुपए तो सिर्फ कहां पे जाएगा, जम्मू एंड कश्मीर में, ऐसी जगह पे जहां पे एक्सट्रीमिस्ट नक्सलाइट्स वो रहते हैं, और साथ में नॉर्थ ईस्ट में। कुल मिला के मतलब 4-5 राज्यों के अंदर तो जाएगा 18,000 करोड़ रुपए पुलिस को मॉडर्नाइज करने में, और बाकी जो 6,000 करोड़ है वो बाकी सारे राज्यों के अंदर पुलिस को मॉडर्नाइज करने को लेकर किया जाएगा। एक्चुअली में पुलिस को लेकर बहुत सालों से बात हो रही है मॉडर्नाइज करने को लेकर, रिफॉर्म लाने को लेकर, है ना। हालत बहुत ही खराब है, पुलिस वालों को बोला ना गोली चलानी है तो उनको शायद गोली चलेगी भी नहीं, उनको पता ही नहीं लास्ट टाइम उन्होंने गोली कब चलाई थी। ओके, हो सकता है बंदूक के अंदर जंग वंग भी लग गया हो, कोई चोर भाग रहा है तो मुझे लगता है कोई पुलिस वाला शायद ही 10 में से 10 आउट ऑफ 8 पुलिस वाले किसी को पकड़ नहीं सकते, है ना। तो हेल्थ के इश्यूज बहुत ज़्यादा हैं, जो उनकी लाइफ साइकिल है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल भरी है, मतलब कोई जॉब के ड्यूटी आवर्स नहीं है। तो रिफॉर्म लाने की बहुत ज़रूरत है ताकि पुलिस की जॉब भी एक के अंदर भी प्रॉपर तरीके से उनकी ड्यूटी हो, प्रॉपर तरीके से आ, फैमिली को टाइम दे सके, अपनी लाइफ को टाइम दे सके, हेल्थ को टाइम दे सके, है ना, प्रॉपर ट्रेनिंग हो ताकि ताकि किसी को कोई पकड़ना हो, कोई भी बात हो, किसी भी कभी भी क्या ऐसा होता है कि पुलिस को भी सबसे पहले जो है ना किसी भी टेररिस्ट से उन्हीं को सामना करना पड़ता है। आर्मी या फिर कमांडोज तो बहुत बाद में आते हैं। सबसे पहले अगर कोई भी कंट्री के अंदर कोई मूवमेंट होता है पुलिस से सबसे आगे होती है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि मॉडर्नाइज करना बहुत ज़रूरी है रिफॉर्म लाके। तो उसी के तहत दोस्तों ये छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए है जो कि दिए गए, इक्कीस से लेकर पच्चीस तक है जो कि ये जाएंगे और इंप्रूव करेंगे फंक्शनिंग पुलिस फोर्सेस का स्टेट और यूनियन टेरिटरी के, है ना। इसके अंदर हर चीज इंक्लूड है, मतलब इसके अंदर मॉडर्न टेक्नोलॉजी को यूज करना, फॉरेंसिक लैब बनाना, नारकोटिक्स को कंट्रोल करना, लॉ एंड ऑर्डर को देखना, इंटरनल सिक्योरिटी को देखना, हर कंट्री के हर राज्य में फॉरेंसिक लैब है जो कि सेटअप करने के लिए अलग से चार हज़ार पाँच हज़ार करोड़ रुपए का बजट है जो कि इसके अंदर निकाला है, है ना। ये सब है जो कि इसके अंदर बोला गया है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं जो कि है दोस्तों यहाँ पे स्टैमियर को लेकर। फ्रैंक वॉल्टर, इनको दोस्तों वापस से री इलेक्ट किया गया as a president of the Germany. Germany में वैसे पावरफुल सबसे चांसलर होते हैं, लेकिन प्रेसिडेंट तो प्रेसिडेंट ही है एंड ऑफ द डे, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है री इलेक्ट जो कि इनको किया गया है। ओके, वापस से पांच साल का टर्म है जिनका, जो कि ये पूरा करेंगे, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं स्विस स्विट्जरलैंड के अंदर दोस्तों आपको मालूम है एक बहुत ही आ, बहुत ही प्यार से जो है वो कोई भी इनिशिएटिव को जो है वो लॉन्च करते हैं, है ना। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हो गया, स्विट्जरलैंड हो गया, इन कंट्री में क्या होता है कि लोग रेफरेंडम बहुत कॉमन चलता है। जैसे कि देश में कोई भी चीज को इंप्लीमेंट करना है तो जनता आती है डायरेक्ट डेमोक्रेसी के तहत वोट डालती है और वो आपस में डिसाइड कर लेते हैं कि वो उस चीज को इंप्लीमेंट करना है कि नहीं करना है। ओके, सिंपल सी, जैसे कि गे मैरिजेस को लेके था, उन्होंने सब लोगों ने वोट डाल दिया, अपना अपना विचार डाल दिए, मेजॉरिटी मिल गई तो इसको इंप्लीमेंट कर दिया। बहुत ही प्यारा तरीका है एक डेमोक्रेसी के अंदर ही है। हमारे यहाँ पे सिर्फ पाँच साल में मौका मिलता है, प्रॉब्लम ये है ये काम करने के लिए, ओके, क्योंकि इलेक्शन के टाइम पे ही, और पाँच साल बहुत ज़्यादा होते हैं, है ना, ये वाली बात है। तो यहाँ पे क्या हुआ था कि एक रेफरेंडम लिया गया, लोगों से वोटिंग ली गई कि एनिमल को टेस्टिंग में बैन कर देना चाहिए या चालू रखना चाहिए, समझ गए। तो स्विस वोटर ने दोस्तों क्या किया, क्लियरली रिजेक्ट कर दिया एक कैंपेन जिसके तहत स्विट्जरलैंड दुनिया का पहला कंट्री बन जाता जो कि एक्सपेरिमेंट ऑन एनिमल को बैन कर देता। एक्चुअली में इनका कुछ लोगों का ये कहना था एनिमल राइट एक्टिविस्ट का कि भाई एनिमल को आप काम में नहीं लो अपने एक्सपेरिमेंट करने के लिए कर। लेकिन वहीं पर ही दोस्तों दूसरी तरफ साइंस की बात करें, है ना, तो साइंस के जितने भी लोग थे उन सबका ये कहना था कि अगर इंसानों को के ऊपर अगर हमें कोई चीज इंप्लीमेंट करनी है तो पहले एनिमल पे टेस्ट करनी पड़ेगी, डायरेक्टली इंसान पे कैसे टेस्ट करें। <laughs> मतलब कल को कोई सलट गया, कोई बात हो गई, ठीक है, कोई हल्क बन गया, कोई बात हो गई, तो कौन संभालेगा उसको, है ना। मतलब हल्क बनने वाले तो मजाक कर रहा हूँ मैं, लेकिन कोई भी अगर गलत ठीक है, किसी के बॉडी के साथ हुआ तो वो बहुत ही गलत है मतलब। तो इस चीज़ को लेकर तो लोगों ने यहाँ पे साइंस को फेवर किया, वोट किया और लोगों ने रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। और इस तरीके के दोस्तों जब इवेंट होते हैं तो पॉपुलेशन बहुत छोटी है ना एक तो क्या स्विट्जरलैंड की, तो काफ़ी आसान होता है ये सारे इनिशिएटिव करना। हमारी पॉपुलेशन इतनी मास है, यहाँ पे पचास तांडव मस्त है यहाँ पे रिलीजन के, कास्ट के, फलाना ढिमकाना ये वो, लेकिन छोटे लेवल पे किया जा सकता है इसको, है ना। जैसे कि स्टेट्स हैं, स्टेट्स इन सब चीज़ों को हमें क्या कंट्री को, हमारे हर कंट्री को हमें एक यूरोपियन कंट्री की तरह चलाना पड़ेगा हर स्टेट्स को, तब जाके चीज़ें आगे बढ़ेगी। और ये हर स्टेट को समझने की बात है, सेंटर को तो समझना ही है, लेकिन स्टेट को भी इस तरीके के छोटे छोटे लेवल पे इनिशिएटिव ला, लाने चाहिए, जिससे लोगों के अंदर इन सब चीज़ों के बारे में जागरूकता है, डायरेक्ट डेमोक्रेसी की बातें हो, इम्प्लीमेंटेशन की हो, तो इससे काफ़ी सही होता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं जनसत्ता को लेकर। जनसत्ता की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे कुछ खास इसके अंदर नहीं है। आगे बात करते हैं national women day of India को लेकर। National women day of India दोस्तों ये कौन से दिन को मनाते हैं हम लोग? 13 फरवरी को, क्योंकि दोस्तों बर्थ एनिवर्सरी है हमारे सरोजनी नायडू की, ठीक है गाइस। आप सभी को मालूम है हम लोग क्या बोलते हैं, नाइटिंगल ऑफ इंडिया है, जो कि कहते हैं भारत कोकिला कहते हैं, ओके, बिकॉज इनकी जो पोएम थी ना वो बहुत ही फेमस थी, बहुत ही मोटिवेटिंग हुआ करती थी। तो इंडिया नेशनल वुमेन डे हम लोग दोस्तों मनाते हैं। वैसे इंटरनेशनल वुमेन डे तो आपको मालूम है मार्च में आता है, एट्थ ऑफ, एट्थ ऑफ मार्च को है आई गेस, ठीक है। लेकिन सरोज नायडू का जो बर्थडे है 143 बर्थ एनिवर्सरी है, जो कि अभी रिसेंटली मनाई गई। 13 फरवरी 1879 को इनका जन्म है जो कि हुआ था, ठीक है गाइस। तो लिटरेचर में इन्होंने बहुत कंट्रीब्यूशन किया, फ्रीडम फाइटिंग में बहुत कंट्रीब्यूशन किया। आईएनसी की पहली इंडियन, वैसे तो खैर पहली महिला जो प्रेसिडेंट बनी वो एनी बेसेंट थी, लेकिन इंडियन जो थी वो सरोज नायडू थी। गवर्नर बनने वाले भी ये थी यूपी प्रोविंस की, है ना। तो हैदराबाद में इनका जन्म हुआ, कैम्ब्रिज के अंदर इन्होंने पढ़ाई करी और वुमेन का इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल में बहुत बड़ा फेस था ये, ठीक है। Universal okay suffragist, women rights को लेकर बात करना, उस जमाने में राइट्स को लेकर बात करना बहुत बहुत ही कम लोग थे यार, मतलब गिने चुने लोग थे जिनको इन सब चीजों के बारे में पता था, उसमें से महिलाओं के अंदर ये थी, ठीक है। चलिए civil disobedience movement, quit India movement में पार्टिसिपेट किया। 47 में गवर्नर बनी, पहली महिला जिन्होंने गवर्नर बनी इंडिया के अंदर, ठीक है गाइज। चलिए तो ये सब चीजें हैं जो कि इनके द्वारा करी गई। इसके अलावा पीएम पोषण स्कीम के बारे में बात करेंगे। रिसेंटली दोस्तों मैंने आपको पहले भी पढ़ा है इसके बारे में, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे एक तो इंपॉर्टेंट बात क्या है पीएम पोषण स्कीम को लेकर। देखो आपको मालूम है हमारे यहाँ पे दोस्तों हर तीन में से एक बच्चा जो है ना वो माल न्यूट्रिशन का शिकार है, तो उसको कैसे इंप्रोवाइज किया जाए इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने राज्यों से रिक्वेस्ट करी, यूटी से, कि आप जो बाजरा होता है ना उसको भी पोषण के अंदर ऐड करो।
जिससे न्यूट्रिशन का जो इंटेक है वो थोड़ा सा बढ़ेगा। पहले आपको मालूम है इस स्कीम का नाम क्या था, मिड डे मील स्कीम था, है ना। इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया, पीएम पोषण स्कीम है जो कि अभी कर दिया गया। ओके, तो राइस और वीट के अलावा क्या करो, बाजरे को भी इंक्लूड करो, क्योंकि बाजरा ज्वार इनके अंदर काफी न्यूट्रिशन होते हैं। राजस्थान के अंदर तो गेहूं वेहूं तो बहुत बाद में आए, वरना पहले तो बाजरा ज्वार ये सब भी कंज्यूम किया जाता था। मतलब अगर मैं 40-50 साल पहले की, 30-40 साल पहले की बात करूँ, राजस्थान के अंदर ज्वार बाजरा बहुत उगता है क्योंकि उसको पानी की जरूरत कम पड़ती है, लेकिन न्यूट्रिशन बहुत ज़बरदस्त होता है, है ना। तो गेहूँ तो मतलब ये था कि कोई गेस्ट आ गया तो गेहूँ बन रहा है, है ना, ज्वार बाजरा ही चला करता था। ओके, अब उल्टा हो चुका है <laughs> अब गेहूँ वीट ज़्यादा है क्योंकि ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद में वीट का प्रोडक्शन काफ़ी हुआ, ज्वार बाजरा बहुत कम हो गया। ज्वार बाजरा की रोटी बनाने में जोर भी बहुत आता है, मेहनत भी बहुत लगती है, उसको पहले कूटना भी पड़ता है, 50 तांडव है जो कि उसके <laughs> अलग है, उसके टेंट्रम्स है, उसके बाद वो रोटी बनती है। तो आज के टाइम पे इतने एफर्ट लगाना बहुत मुश्किल है, तो इसलिए थोड़ा कम हो गया है। वरना गाँव के अंदर अगर आप देखोगे तो बाजरा आज भी आपको बहुत कॉमनली मिलेगा और बहुत ही अच्छा फूड है, बहुत ही टेस्टी भी है, है ना। ठीक है, तो इन सब ये न्यूट्री सीरियल्स को जो है वो ऐड करने के लिए बोला गया है। इसके अंदर मिनरल्स बहुत होते हैं, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स बहुत होते हैं, प्रोटीन, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। आइडल चॉइस है दोस्तों न्यूट्रिशन को इंप्रोवाइज करने को लेकर। मल्टी डायमेंशनल बेनिफिट्स हैं जो कि आपको मिलते हैं। ओके, तो अच्छी देखो जरूरी है कि ये जो है ना मिड डे मील स्कीम, पहले इसके अंदर क्वालिटी ऑफ फूड को चेक किया जाए। अभी तो आपको मालूम है इसके अंदर तो बेचारे नमक के साथ बच्चे रोटी खा रहे होते हैं, इतने बुरे हालात हैं। तो ज़रूरी है कि सबसे पहले जो क्वालिटी जो अभी मिल रही है ना उसके लिए एक टास्क फोर्स बनाया जाए जो कि क्वालिटी को चेक करे सबसे पहले। एक्चुअली इसके अंदर होता क्या है, 700 कैलोरीज है जो कि देने के लिए बोलते हैं बच्चों को, है ना। दुनिया का सबसे बड़ा न्यूट्रिशन प्रोग्राम है जो कि स्टार्ट किया गया था, सबसे पहले तमिलनाडु में इंप्लीमेंट हुआ था। 5 साल के लिए दोस्तों इसको लॉन्च है जो कि अभी रिसेंटली किया गया है। ठीक है गाइज, 3 से 5 साल तक के जो बच्चे हैं बाल वाटिका के, प्राइमरी है, अपर प्राइमरी बच्चे हैं, 100 ग्राम और 150 ग्राम फूड ग्रेन है जो कि पर डे इनको दिया जाता है 700 कैलोरीज के हिसाब से। ठीक है गाइज, चलिए ठीक है। इसके अलावा जो बच्चे एनीमिया से पीड़ित हैं, है ना, ऐसे डिस्ट्रिक्ट में जो है इसको काफ़ी इम्प्लीमेंट करने के लिए बोला जाता है। इसके अलावा ठीक है, बाकी तो सर बाकी तो कुछ खास इसके अंदर है नहीं है। देखिए 54,000 करोड़ रुपीस, ये सब बातें आपको ध्यान रखनी है, पेपर में पूछेंगे आपसे, है ना, कि इसका बजट कितना है, ओके, कौन सा इसका टाइम पीरियड है, इसके अंदर कितना ग्राम क्या मिलता है, तो आपको पता होना चाहिए कि 150 ग्राम, ये देखिए कहाँ था अभी, 700 कैलोरीज है जो कि मिलती है। ठीक है, 150 ग्राम तो 100 ग्राम तो छोटे बच्चे हैं और जो अपर प्राइमरी वाले हैं उनको 150 ग्राम फूड ग्रेन्स है जो कि पर डे जो कि मिलते हैं। ठीक है, ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है। चलो, और तो कुछ खास इसके अंदर है नहीं।
और यहाँ पे आपको मालूम है बत्तीस परसेंट बच्चे हमारे अंडर वेट हैं, पैंतीस परसेंट जो बच्चे हैं पाँच साल से कम वो स्टंट है, यानी कि हाइट उनकी बहुत छोटी है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के द्वारा दोस्तों फाइव जो है उसके द्वारा ये रिपोर्ट है जो कि बताई गई थी। नेशनल न्यूट्रिशन रिपोर्ट जो ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट है दो हज़ार इक्कीस की, उसके अंदर भी हम दोस्तों अनीमिया और चाइल्डहुड वेस्टिंग इसके अंदर हमने कोई प्रोग्रेस है जो कि नहीं करी है। ठीक है, सत्रह परसेंट बच्चे पांच साल से कम के इंडिया के अभी भी वेस्टिंग से पीड़ित हैं, है ना। और ये वाली बात जो कि इसके अंदर बोली गई है। चलिए ये सब चीजें हैं। सौ ग्राम टोटल फूड ग्रेन होता है जिसमें बीस ग्राम पल्सेस होती है, पचास ग्राम वेजिटेबल ऑयल और फैट पांच ग्राम होता है। उसी प्रकार से अपर प्राइमरी में डेढ़ सौ ग्राम फूड ग्रेन होगा, तीस ग्राम दाल होगी और ठीक है पचहत्तर ग्राम वेजिटेबल ऑयल और फैट साढ़े सात ग्राम। तो ये इसके अंदर दोस्तों पर डे देने के लिए बोला जाता है, है ना। हमारी रैंकिंग दोस्तों ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स में दुनिया में बहुत ही खराब है, एक सौ सोलहवें नंबर के ऊपर है। ओके, जब हमारे बच्चे के पास न्यूट्रिशन ही नहीं होगा तो कैसे तो उसका दिमाग चलेगा, कैसे उसकी बॉडी बॉडी काम करेगी। मतलब फिर हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो ओलंपिक में भी जाए, वो मेडल भी लाए। छोटे बच्चों की जब ग्रोथ इतनी खराब होगी तो कैसे आगे बढ़ेगा। तो इसको लेकर और भी कई सारे इनिशिएटिव है। वैसे अनीमिया मुक्त भारत है, नेशनल फूड सिक्योरिटी है, प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना, पोषण अभियान, ये सारे के सारे न्यूट्रिशन को लेकर ही है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं जो कि है वन ओशन समिट को लेकर। आपको मालूम ही है दोस्तों कि सत्तर से परसेंट से ज्यादा समुद्र हमारे अर्थ के ऊपर, और समुद्र अगर सेव हो जाएंगे तो हमारी अर्थ सेव होगी। ओके, लेकिन समुद्र के भी हालत खराब होते जा रहे हैं क्योंकि प्लास्टिक पोल्यूशन बहुत बढ़ रहा है। तो यहाँ पर रिसेंटली दोस्तों वन ओशन समिट हुआ, फ्रांस के द्वारा ऑर्गेनाइज करवाया गया। यूनाइटेड नेशंस और वर्ल्ड bank ने इसमें पार्टिसिपेट किया और पूरी दुनिया के हेड ऑफ स्टेट और गवर्नमेंट के लोग हैं जो कि इसके अंदर शामिल थे, जिन्होंने ओशन के इंपॉर्टेंस के बारे में बात करी, इन्वायरमेंटल बैलेंस के बारे में, क्लाइमेट और कैसे इसको इंप्रूव किया जा सकता है उसके ऊपर है जो कि यहाँ पे बात करी गई है। ठीक है गाइस, तो आप देख सकते हो हम लोग भी दोस्तों और हमारे अलावा दुनिया के जितने बड़े, यूरोप तो दोस्तों पूरे समुद्र के ऊपर बहुत बहुत ज्यादा डिपेंडेंट है। इन लोगों ने तो पूरी दुनिया पे कब्जा ही इस वजह से किया क्योंकि इनके पास में क्या आ गए थे, शिप इन्होंने दोस्तों पंद्रहवीं सोलहवीं सेंचुरी में बना लिए थे, साइंस इनके पास आ गई थी, तो इन्होंने शिप बनाए और पूरी दुनिया पे कब्जा किया। ठीक है, और शिप के माध्यम, समुद्र के माध्यम से ही अपने पूरे यूरोप को बिल्ड किया इन्होंने। ओके, हमारे भी तो यहीं से आए थे, कैलीकट से आए थे, तो ये वाली कहानी है। ठीक है, तो इसको बचाने को लेकर और सबसे ज्यादा इसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है plastic pollution. Okay guys, plastic pollution इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो हम भी दोस्तों इसके साथ में बिल्कुल अलाइंड है और हम भी चाहते हैं कि इंडो पैसिफिक ओशन इनिशिएटिव के अंदर पार्टिसिपेट करके हम भी जो है हमारा कंट्रीब्यूशन दें। ठीक है गाइस, तो हमारे यहाँ पे भी हमने भी बैन किया था सिंगल यूज प्लास्टिक को और नेशन वाइड कैंपेन भी चलाया था। तेरह टन जो प्लास्टिक वेस्ट है जो कि हम लोग है ना ओके, हमने कलेक्ट किया था अभी कई सारे लोगों ने समुद्र के आसपास। फ्रांस के साथ में मिलकर दोस्तों हमने बैन किया सिंगल यूज प्लास्टिक। हमारे फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज मिनिस्ट्री ने plastic waste management amendment rule 2021 भी लेके आए, जिसमें बोला गया कि हम 50 माइक्रोन से जो है ना पतली उसको यूज नहीं करेंगे, 2022 से इसको कंप्लीटली रिमूव कर देंगे। हालांकि होता नहीं है, वो बात अलग है। खैर जब तक इसका अल्टरनेटिव नहीं आएगा तब तक प्लास्टिक रिमूव होना पॉसिबल ही नहीं है। ओके, वो वाली बात है। यूनाइटेड नेशंस ओशन कॉन्फ्रेंस भी होती है, इसी को लेकर होती है, ओशन को लेकर। इसी प्रकार से ठीक है, ocean science for sustainable development भी करवाया जाता है, जिसमें 2030 तक के लिए दोस्तों ओशन की हेल्थ को इंप्रूव करने के लिए बोला गया है। ठीक है, चलिए वर्ल्ड ओशन डे मनाते हैं 8 जून को पूरी दुनिया में, ये भी ध्यान रखिएगा। इंडिया, इंडिया और नॉर्वे का डायलॉग होता है, ओशन डायलॉग, ये सारी चीजें। हमने एक मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन भी बना रखी है, ये भी इसके ऊपर काम करती है। ओके, आगे बात करते हैं दोस्तों जो कि है single window system, national single window system. ये कुछ भी नहीं है, जम्मू एंड कश्मीर पहला यूटी है जो इसमें शामिल हुआ है। एक सिंगल विंडो सिस्टम है, एक सिंगल प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको सरकार से संबंधित सारे काम के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। कोई बिजनेस करना है, कोई लैंड लेनी है, कोई भी एक्स वाई जेड काम है, तो बस उसी को नाम दिया गया है। जम्मू कश्मीर इसके अंदर पहला यूनियन टेरिटरी बन चुका है। हम चाहते हैं ease of doing business ranking में इंप्रोवाइज कर सके, इसीलिए इसको लॉन्च है जो कि किया गया है। समझ गए? बाकी सारे के सारे वही बातें हैं कुल मिला के घुमा फिरा के जो कि मैंने आपको बोली है, देख सकते हो सारे काम आपके सिंगल विंडो के माध्यम से। ठीक है, ओके, चलो आगे बात करते हैं जो कि है national award for innovation and good practice in educational administration. तो रिसेंटली मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने पांचवा national award for innovation and good practice in educational administration launch किया। यह अवार्ड किसको मिला? National institute of education planning and administration, NIEPA। बस ये नाम ध्यान रखना है, ठीक है। इनको दोस्तों डिस्ट्रिक्ट और ब्लॉक लेवल एजुकेशन ऑफिसर के काम करने को लेकर अवार्ड से नवाजा गया। इससे अलावा कुछ भी ज्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है। समझ गए मेरी बात? चलिए ठीक है, चलो आगे बात करते हैं करंट अफेयर शॉर्ट्स को लेकर। वर्ल्ड रेडियो डे कब? 13 फरवरी को। बचपन में रेडियो सुनते होंगे ना, पूरा देश ही जो है रेडियो के ऊपर कमेंट्री सुनना, रेडियो के ऊपर ही गाने सुनना, है ना। तो आपको मालूम है दोस्तों बहुत ही अमेजिंग इनोवेशन था ये। ओके, बहुत ही पावरफुल मीडियम था आ, लोगों को कनेक्ट करने को लेकर पूरे कंट्री को। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। सेबी ने रीस्ट्रक्चर किया advisory committee on investors protection and education fund. तो सेबी ने वापस से रीस्ट्रक्चर किया है एडवाइजरी कमेटी जो कि इन्वेस्टर और एजुकेशन फंड का ध्यान रखेगी। इसके मही महालिंगम जी है जो कि इसके चेयरमैन है। ठीक है गाइस, 8 मेंबर है इसके अंदर टोटल मिला के।
नई बुक आई है India Africa relation changing horizon, किसके द्वारा? राजीव भाटिया के द्वारा इसको पब्लिश किया गया है। नाबार्ड ने लॉन्च किया जीवा प्रोग्राम ताकि नेचुरल फार्मिंग को बढ़ावा दिया जा सके। ठीक है गाइस, जीवा प्रोग्राम इसका नाम है, है ना। हम चाहते हैं एग्रो इकोलॉजी को बढ़ावा मिले, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट, इन सबको बढ़ावा मिले। ठीक है, आज के दिन के इतिहास की बात करें, आपको मालूम ही है एक सेंट दोस्तों वैलेंटाइन थे जिनके नाम पे वैलेंटाइन डे पड़ा। एक प्रीस्ट थे, फिजिशियन थे, जिनका रोम के अंदर 270 साल पहले दोस्तों जिनकी मृत्यु हुई थी, और उनके दिवस के ऊपर दोस्तों हम क्या करते हैं, एक्सचेंज करते हैं गिफ्ट्स। ट्रेडिशन बनाया गया यूरोप के अंदर कि लोग एक्सचेंज करेंगे जो जिनसे लोग प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं। ओके, तो ये वाली कहानी थी। तो यूरोप से दोस्तों ये बाकी देशों में पहुंचा, पहुंचते पहुंचते हमारे देश में आया, ठीक है, ब्रिटिशर्स के माध्यम से, और हमारे यहाँ पर भी वैलेंटाइन डे बहुत फेमस हो गया। ओके, चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है first general purpose high speed electronic digital computer, okay, ENIAC जो है उसकी भी शुरुआत हुई। वोकैबुलरीज के अंदर हैफ्टी का मतलब जो बहुत हैवी होता है, रिसाउंडिंग का मतलब जो आ, जो विजय होता है, जो जीतता है उसको बोलते हैं, है ना। इनएडवर्टेंट का मतलब जब आप इंटेंशनली नहीं करते हो कोई काम उसको कहते हैं। चलिए, सुखो का मतलब रिलीफ, एकदम शांत, है ना। मिलो का मतलब रिलैक्स होना, दोनों मिलो सुकर दोनों का मतलब सुकर और मिलो दोनों का मतलब सेम जैसा ही है। ठीक है गाइस, मेलोडियस बहुत अच्छा वर्ड है, मेलीफ्लियोस भी बहुत अच्छा वर्ड है। ठीक है, आज का दोस्तों फन फैक्ट है, अगर दोस्तों सैटर्न हमारे मून के डिस्टेंस पे आ जाए तो कुछ ऐसा नजारा आपको अर्थ पे से देखने को मिलेगा। ठीक है, ये मैं बात कर रहा हूं सिर्फ मून के डिस्टेंस, मून इतना छोटा है इसलिए हमें ऐसा दिखता है, लेकिन अगर सैटर्न मून के डिस्टेंस पे आ जाए तो कुछ इस प्रकार का दोस्तों हमें देखने को मिलेगा। ओके, तो ये इमेजिनरी फोटो है जो कि एक बनाई गई है जिसको दिखाया गया है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपने अभी तक प्रतीक की हेल्प नहीं करी है तो 10-20 रुपए के छोटे से डोनेशन से हेल्प कर दीजिएगा। प्रतीक थैलेसीमिया से पीड़ित है दोस्तों, काफ़ी मुश्किलों से गुजर रही है फैमिली, सारे पैसे खर्च हो चुके हैं जितने करने थे, काफ़ी लार्ज अमाउंट उसको इलाज के लिए चाहिए। ये रिपोर्ट कार्ड से कुछ, और इस नंबर पे आप गूगल पे फ़ोन पे करके थोड़ा थोड़ा सा अगर अमाउंट हम लोग सब लोग कॉन्ट्रीब्यूट करेंगे तो it will be a great help. Okay, तो प्रतीक नाम का एक बच्चा है, थैलेसीमिया से पीड़ित है, और अगर आप चाहें तो इम्पैक्ट डोर के ऊपर और भी डिटेल्स है जो कि यहाँ पे दे रखी है, वहाँ पे जाकर भी आप हेल्प है जो कि कर सकते हैं। आप देख सकते हैं काफ़ी लार्ज अमाउंट की ज़रूरत है, हम लोग पूरा हेल्प नहीं कर सकते लेकिन छोटा छोटा कॉन्ट्रीब्यूशन हम भी कर सकते हैं। ओके, इसके अलावा ssc के अंदर अकेडमी के ऊपर आप बी एच यू टेन या भुवनेश टेन यूज़ करके टेन परसेंट ऑफ और लेटेस्ट ऑफर ले सकते हो, और आपको सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल है जो कि हो जाएगा। सारे के सारे एग्जाम की प्रिपरेशन आप मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे गोल सेलेक्ट करिए, UPSC है, आईआईटी है, सीए है, क्लैट है, जो भी है, प्लस पे जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पे बारह या चौबीस मंथ, और यहाँ पे बी एच यू टेन आपको लगाना है। ठीक है, smile for all society dot O R G के वेबसाइट पे जाके स्पॉन्सर चाइल्ड एजुकेशन पे जाके एक बच्चे के एजुकेशन पे आप स्पॉन्सर कर सकते हैं। आज का पहला सवाल है, ओके, आ, सरोजनी नायडू जी की कौन सी बर्थ एनिवर्सरी है जो कि मनाई गई?
174 कंट्रीज के अंदर ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स में भारत की रैंकिंग कौन सी है? पुलिस कौन से शेड्यूल के अंदर आती है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर? यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने अडॉप्ट किया radio day as a international radio day कौन से साल के अंदर? तो ये था आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन। लाइक और शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। Thank you everyone, good bye.